हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ material required for one M cube of concrete. तो ये इसका सेकंड मेथड है। फर्स्ट मेथड मैं आपको बता चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं आई बटन पे दे दूंगा, आप जाके वहां से वो वीडियो को देख सकते हैं। तो इस सेकंड मेथड में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से किसी भी concrete ग्रेड का वन एम क्यूब concrete का मटेरियल कैसे आप फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी कि इसमें cement कितना लगेगा, सैंड कितना लगेगा, aggregate कितना लगेगा, वो आप इस calculation से जान सकते हैं। बहुत ही इजी calculation है, आप स्टेप बाय स्टेप देखते जाए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। और पहली बार यहाँ पे मैं इसमें पोर्ट्रेट मोड में निकाला हूँ ताकि आपको कैसा है कि बार बार मैं जो इसको सरकाता हूँ, कभी calculation लंबी हो जाती है तो सरकाना पड़ता है, तो पहले वाला जो पहला जो calculation है वो दिखता नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे खड़े में बना रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके से पूरा दिखे। आप इसको फुल स्क्रीन मोड में कर लेंगे तो आपको ये पूरा पेज दिखेगा। तो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के लिए ले लेता हूँ M twenty five grade of concrete, जिसका रेशियो रहता है one raise to one raise to two. तो ये रेशियो का मतलब ये होता है कि one bag of cement, one bag of sand and two bag of aggregate, ये इस रेशियो का मतलब होता है। अब क्या करना है, अब आपको quantity निकालनी है। तो quantity निकालने के लिए सबसे पहले आपको जो मटेरियल है उसकी उसकी डेंसिटी आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डेंसिटी, डेंसिटी ऑफ cement वो रहता है वन फोर फोर जीरो, जो कि ये कांस्टेंट रहता है, हमेशा यही रहता है cement की डेंसिटी, ठीक है। दूसरा मैं यहाँ पे लिख देता हूं डेंसिटी ऑफ सैंड। तो इसमें कैसा है कि ये सैंड की डेंसिटी कांस्टेंट नहीं रहता है, अलग-अलग लोकेशन के हिसाब से ये चेंज होते रहता है। तो यहाँ पे मैं एग्जांपल के लिए सोलह सौ ले ले रहा हूँ सैंड की डेंसिटी केजी पर एम क्यूब। वैल्यू चेंज हो सकता है लेकिन calculation बिल्कुल सेम रहेगा। फिर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डेंसिटी ऑफ aggregate, इसका भी ऐसा ही है, ये भी कांस्टेंट नहीं रहता है, इसका भी एक रेंज रहता है बारह सौ से लेके सत्रह सौ पचास तक का। तो ये लोकेशन के हिसाब से चेंज होते रहता है। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ डेंसिटी ऑफ aggregate चौदह सौ पचास केजी पर एम क्यूब। ये जो है ये इसकी केजी पर एम क्यूब है वो डेंसिटी की यूनिट होती है, हमेशा इसको याद रखें। ओके, अब क्या करना है, अब सबसे पहले जो पहला स्टेप रहेगा वो निकालना रहेगा volume of one bag of cement, सबसे पहले हमें निकालना है। तो उसके लिए कैसा निकालना पड़ेगा वो मैं आपको बता देता हूं। Volume of one bag of cement, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, कभी भी हमें अगर वॉल्यूम निकालना है तो उसका जो फॉर्मूला हमेशा आप याद रखें, उसका फॉर्मूला होता है वेट अपॉन डेंसिटी, ये इसका फॉर्मूला है। तो कभी आपको अगर डेंसिटी निकालना रहेगा तो वेट अपॉन वॉल्यूम कर देंगे तो आपको डेंसिटी मिल जाएगा, या कभी आपको वेट निकालना रहेगा तो वॉल्यूम इंटू डेंसिटी कर देंगे तो वेट निकल जाएगा। तो ये ये तीनों तरीके से ये फॉर्मूला यूज होता है, तो इसको आप हमेशा याद रखें। तो volume of one bag of cement निकालना है तो उसके लिए वेट कितना रहता है cement बैग का, वो रहता है फिफ्टी के जी, और डेंसिटी होती है यहाँ पे हमने लिखे वन फोर फोर जीरो। तो यहाँ पे हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, तो ये आंसर आ जाएगा इसका zero point zero three five M cube. तो ये इसकी डेंसिटी निकल गई किसकी, वन बैग ऑफ cement की। अब हमें वॉल्यूम ऑफ सैंड निकालना है, वॉल्यूम ऑफ सैंड। उसके लिए क्या करेंगे मैं आपको बताता हूँ, बहुत इजी फॉर्मूला बता रहा हूँ, बहुत इजी तरीके से बताऊंगा। ये जो volume of one bag of cement है ना, तो वो यहाँ पे आप लिख देंगे सबसे पहले zero point zero three five. उसके बाद यहाँ पे देखना है आपको कि सैंड का Proportion क्या है यहाँ पे मिक्स डिजाइन का, तो यहाँ पे सैंड का Proportion वन है, तो हम इसको सिंपली इंटू वन कर देंगे और इसको कैलकुलेट कर देंगे, तो आंसर यही आने वाला है zero point zero three five M cube. ठीक है, अब हमें निकालना है वॉल्यूम ऑफ aggregate. Aggregate के लिए क्या करना पड़ेगा, सेम वही चीज करेंगे, ये जो volume of one bag of cement था वो लिख देंगे यहाँ पे zero point zero three five into, अब यहाँ पे इंटू करना है इसके Proportion से aggregate के, तो इंटू यहाँ पे टू कर देंगे, तो ये हो जाएगा zero point zero seven M cube. अब वॉल्यूम निकल गया तो हम अब इसका वेट निकाल सकते हैं इसी फॉर्मूले से। तो अब हम इसका वेट निकाल लेते हैं, तो लिख देता हूं यहाँ पे वेट ऑफ सैंड। ठीक है, वेट ऑफ सैंड निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, ये जैसे ये वेट था, मैं आपको क्या बताता कि कभी भी अगर वेट निकालना है तो ये वॉल्यूम इंटू डेंसिटी कर देंगे तो वेट निकल जाएगा, है ना। तो यहाँ पे अभी हमें वेट निकालना है तो क्या करेंगे, volume into volume into density करेंगे। वॉल्यूम हमने सैंड का निकाले ये zero point zero three five और उसकी डेंसिटी से हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसकी डेंसिटी है यहाँ पे सोलह सौ और इसको कैलकुलेट करेंगे तो आंसर मिलेगा हमें फिफ्टी सिक्स केजी। अब इसको केजी बोलो या लीटर बोलो, दोनों एक ही है। अगर साइट मिक्सिंग करते हैं हम, वहां पे जो हम मिक्स डिजाइन मंगाते हैं लेबोरेटरी से, तो हमें वो लीटर में मिलता है। लीटर और केजी दोनों एक ही होता है, क्योंकि जो फर्मा हम यूज करते हैं तो वो लीटर में रहता है उसकी यूनिट, इसलिए हम लीटर में भी लिख सकते हैं उसको और केजी में भी बोल सकते हैं उसको। ठीक है, अब यहाँ पे मैंने cement इसलिए नहीं लिया क्योंकि cement का वेट हमें पता है, वन बैग ऑफ cement का फिफ्टी केजी रहता है, इसलिए मैंने cement नहीं लिया, डायरेक्टली मैंने सैंड ले लिया। ठीक है, अभी यहाँ पे सेकंड नंबर पे निकालते हैं वेट ऑफ aggregate. इसके लिए भी क्या करना है, जो हमने वॉल्यूम निकाले थे aggregate का वो और मल्टीप्लाई बाय इसका डेंसिटी, तो zero point zero seven.
इंटू इसकी डेंसिटी है 1450, तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो आंसर आएगा 101.5 केजी और लीटर, जो मैंने आपको बताया। ठीक है, ये हो गया। अब साथ में हम क्या करते हैं, साथ में हम यहाँ पे वाटर रिक्वायर्ड भी निकाल लेते हैं। वाटर रिक्वायर्ड कि अगर, कि अगर आप वन बैग ऑफ cement का अगर concrete बनाएंगे तो आपको वाटर कितना लगेगा, तो वो भी निकालना है। तो मैं बताता हूँ आपके कि अकॉर्डिंग टू I S 456 2000 उसमें बताया गया है कि अगर आप M twenty five grade of concrete का बनाते हैं तो आपको वाटर cement रेशियो लेना है 0.5। तो 0.5 का मतलब क्या हो जाता है कि जैसे कि वेट ऑफ cement होता है 50 केजी, वो लिख देंगे और यहाँ पे उसको मल्टीप्लाई कर देंगे 0.5 से, तो ये हो जाता है 25 लीटर। तो हमने क्या कर लिए, वाटर भी निकाल लिया, aggregate भी निकाल लिया और सैंड भी निकाल लिया। ठीक है, अभी क्या करना है हमें, अब ये, ये प्रोसीजर हुआ सिर्फ वन बैग ऑफ cement का। अब हमें निकालना है one M cube of concrete का, तो इसका भी निकाल लेंगे, बहुत ईजी है। For one M cube concrete, अभी हमें इसके लिए निकालना है। इसके लिए क्या करना है आपको बताता हूं मैं। हमें सबका वेट निकाल लेना है जी, ये जितना भी आया है ना सबका हमें वेट निकाल लेना है पहले। तो मैं यहाँ पे एक नोट लिख देता हूं कि वेट ऑफ concrete हमें निकालना है वन बैग ऑफ cement का। ये जो वन बैग ऑफ cement का जो हमने वेट निकाले उसका हम, अ, उसको हम प्लस कर लेंगे। तो प्लस कैसा है कि cement है 50 केजी, वो लिख दिया मैंने, सैंड आया 56 केजी, वो लिख दिया, aggregate आया 101 केजी पॉइंट फाइव, ये लिख दिया, और वाटर आया 25 लीटर, वो लिख दिया। तो इसको हमने पूरा कैलकुलेट कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा यहाँ पे 232.5 लीटर्स, ये आंसर आ गया। अभी हमें इसी का यूज करना है, इसलिए हमने ये आंसर लाए हैं। अब यहाँ पे हमने निकाले थे volume of one bag of cement, है ना। अभी यहाँ पे हम निकालेंगे volume of concrete in one bag, के वन बैग ऑफ concrete का वॉल्यूम कितना होएगा वो हम निकालेंगे। तो यहाँ पे आपको मैं बताता हूँ कैसे निकालना है उसको। Volume of concrete in one bag, एक बैग का जो है जो हमने वेट निकाले, अब उसका हमें वॉल्यूम निकालना है सिंपली, और कुछ नहीं। क्या करेंगे, ये जो वेट है ये वेट को लिख देंगे यहाँ पे, उसको हम डिवाइड कर देंगे उसकी डेंसिटी से, क्योंकि सेम फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं हम, ये वाला फॉर्मूला। तो क्या होता है कि concrete की डेंसिटी होती है, प्लेन cement concrete की डेंसिटी होती है 2400 और रेनफोर्स cement concrete की डेंसिटी होती है 2500। हमेशा याद रखिए आप इसको। तो ये प्लेन cement concrete है तो यहाँ पे हम डिवाइड कर देंगे उसकी डेंसिटी से, जो कि होती है 2400। इसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं तो ये आंसर आता है M cube. तो ये हमने निकाल लिए वन बैग ऑफ concrete का वॉल्यूम 0.097। अब इसके अकॉर्डिंग हम मटेरियल की क्वांटिटी निकाल सकते हैं आराम से, ठीक है। तो अब हम निकाल लेते हैं मटेरियल की क्वांटिटी बहुत ही आसान तरीके से। तो फर्स्ट हम निकालेंगे यहाँ पे cement रिक्वायर्ड। अब cement रिक्वायर्ड निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, वन बैग ऑफ cement का निकाले थे पूरा ये वाला, ये वाली वैल्यू, तो यहाँ पे वन बैग ऑफ के लिए वन लिख देंगे सिंपली। उसको हम डिवाइड कर देंगे, ये वाली जो वॉल्यूम निकाले हैं concrete का वन बैग ऑफ का, तो वो हम यहाँ पे लिख देंगे 0.097, ठीक है। और इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे, आंसर आता है 10.3 बैग्स। तो ये इसका आंसर आ गया कि वन, वन बैग ऑफ कि ये इसका आंसर आ गया कि one M cube of concrete में अगर M twenty five grade of concrete का बनाएंगे तो आपको 10.3 बैग्स लगेगा। तो अभी मैं आपको बता देता हूं इसमें कि ये 10.3 बैग्स आपको ज्यादा लग रहा होगा, तो ये ज्यादा इसलिए लग रहा है क्योंकि हम जब M twenty five grade of concrete का बना रहे हैं इसमें मिक्स डिजाइन, तो इसके अंदर कोई भी एडमिक्सचर यूज नहीं कर रहे हैं। अगर, अगर हम एडमिक्सचर मिक्स करेंगे तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि cement बैग कम हो जाता है। अगर आप एडमिक्सचर यूज करते हैं बी ए एस एफ का या फोसरॉक का 250 एम एल आपको यूज करना पड़ेगा, और, और अगर आप वो यूज करते हैं तो आपका सिर्फ 7.7 बैग ही जाएगा cement का। लेकिन ह-, हम यहाँ पे अभी सिंपल calculation कर रहे हैं जिसमें एडमिक्सचर नहीं है, इसलिए ज्यादा आ गया है। ओके, अब यहाँ पे हम सेकंड निकाल लेते हैं सैंड रिक्वायर्ड। तो सैंड रिक्वायर्ड के लिए क्या करना पड़ेगा, सैंड हमारा आया था 56 केजी है ना, तो 56 लिखेंगे यहाँ पे, उसको डिवाइड कर देंगे ये वाले वॉल्यूम से 0.097 से। तो जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आंसर आता है 577.32 लीटर्स। मैं ब-, बताया था आपको केजी और लीटर्स एक ही होता है, इसलिए मैं यहाँ पे लीटर्स लिख रहा हूं कि सारा यूनिट्स एक जैसा रहेगा। तो ये इसका आंसर आ गया। अभी मैं निकाल लेता हूं यहाँ पे aggregate रिक्वायर्ड। Aggregate कितना आया था यहाँ पे मैं आपको बता दूं 101.5, तो हम यहाँ पे लिख देंगे 101.5, उसको डिवाइड कर देंगे ये वाले वॉल्यूम से 0.097। तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमें इसका आंसर मिलेगा 1046.39 लीटर्स। तो ये हमने aggregate रिक्वायर्ड भी निकाल लिए। अब लास्ट बचा हुआ है हमारा वाटर रिक्वायर्ड।
कि वाटर कितना लगेगा one M cube of concrete बनाने के लिए। तो वाटर यहाँ पे आया था 25 लीटर, तो 25 यहाँ पे लिख देंगे और उसको सिंपली सेम वॉल्यूम से डिवाइड कर देना है 0.097 से। तो इसका आंसर आ जाता है 257.73 लीटर्स। तो गाइस हमने ये आंसर निकाल लिए कि अगर हमें मटेरियल रिक्वायर्ड निकालना है 1 एम क्यूब ऑफ concrete के लिए और अगर हम हमको निकालना है M twenty five grade of concrete का, तो हम इस तरीके से calculation करके ये हमारा मेन आंसर आ जाएगा कि cement इतना लगेगा, सैंड, aggregate, वाटर इतना लगेगा। तो आई होप गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और कुछ इसमें समझ में आया होगा तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे और आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।